हाँ तो मेरे प्यारे लॉलीपॉप, मैं पंकज यादव, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस Video में क्या करने वाले हैं? डांस नहीं करने वाले हैं, पढ़ाने वाले हैं। क्या पढ़ाने वाले हैं? तो यहाँ पे देख सकते हैं class 11th का, है ना, class 11th के मैथ के चैप्टर 9 यानी अध्याय 9, जिसका नाम है सरल रेखाएँ। इसके अंतर्गत जो हमारे पास Prashnawali 9.3 है, इसके सारे प्रश्न को हम सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये हमारे पास क्या रहेगा, तो ये हमारे पास रहेगा part 2। अब part 2 में क्या करने वाले हैं, तो 11 से लेकर के 17 तक के प्रश्न को हम सॉल्व करने वाले हैं और इसी के साथ ये हमारे पास अध्याय समाप्त हो जाएगा। पार्ट 1 में हमने क्या किया था मेरे भाई, दिमाग वाला बच्चा सब जानते हैं कि पार्ट 1 में हमने क्या किया होगा, तो 1 से लेकर के 10 तक के प्रश्न को सॉल्व किया होगा, क्योंकि तब भी तभी तो हम 11 से लेकर 17 तक के प्रश्न को सॉल्व कर रहे हैं ना। ठीक है, तो हाँ शुरू करें, चलो शुरू करते हैं। इससे पीछे जितने भी प्रश्नावली है उन सभी को हम समाप्त किए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख लेना, ठीक है, नहीं तो कान के नीचे बजा देंगे। चलिए शुरू करते हैं। आइए, ये प्रश्न है प्रश्न क्रमांक 11। पीछे जो मैंने सॉल्व किया था पार्ट 1 में, अगर आप प्रश्न क्रमांक 8 देखे होंगे ना तो आपको ये समझ में आ जाएगा। प्रश्न क्रमांक 8 पे ही गया हुआ है, देखिएगा ध्यान से। यहां पे क्या कहता है, बिंदु 2,3 से जाने वाली दो रेखाएँ, है ना, परस्पर 60 डिग्री के कोण पर प्रतिच्छेद करती है। यदि एक रेखा की ढाल 2 है तो दूसरी रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। हमें दूसरी रेखा का समीकरण ज्ञात करके बताना है। तो दूसरी रेखा की समीकरण अगर आपको ज्ञात करना है तो दूसरी रेखा का आपको ढाल भी पता होना चाहिए। अगर दूसरी रेखा का ढाल पता है तो बिंदु हमारे पास है, आसानी से निकाल लेंगे, क्योंकि एक बिंदु और ढाल दिया रहता है तो हम आसानी से किसी भी समी, आ, किसी भी समीकरण की रेखा का मतलब <laughs> रेखा का समीकरण हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, है ना। कभी कभी लटपटा जाता है, बोली का कीजिएगा, हो जाता है, आदमी तो है, है ना। तो ये प्रश्न है, इसको समझ लेते हैं। देखिए बिंदु 2,3 से जाने वाली रेखा परस्पर कितने 60 डिग्री के कोण पर प्रतिच्छेद करती है। मतलब कुछ इस तरीके का होगा, जैसे एक रेखा ऐसे गया तो एक रेखा ऐसे गया, और इसको कितने डिग्री के कोण पर प्रतिच्छेद करेगा, तो कहता है 60 डिग्री के कोण पर प्रतिच्छेद कर रहा है। कितने? 60 डिग्री के कोण पर प्रतिच्छेद कर रहा है, ऐसा कहा जा रहा है। ठीक है, यदि एक रेखा की ढाल 2 है, मान लो कि ये पहली रेखा है तो इस रेखा की ढाल 2 है, है ना, इस रेखा की ढाल 2 है, तो दूसरी रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो दूसरी रेखा का समीकरण ज्ञात करने के लिए दूसरी रेखा का ढाल भी आपको पता होना चाहिए। तो दूसरी रेखा का ढाल हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो एक चीज यहाँ पे हम आपको बता देते हैं प्रश्न क्रमांक 8 में।
प्रश्न क्रमांक आठ क्या कहता है मेरे भाई? कहता है कि रेखा ये है और रेखा ये, यहाँ पे दो रेखा है, और तब कहा जा रहा था कि बीच का कोण ज्ञात कीजिए। बीच का क्या ज्ञात करने के लिए भाई? कोण ज्ञात करने के लिए तो हम क्या लगाते थे? टेन थीटा बराबर ये फॉर्मूला लगा देते थे। लेकिन जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या कहा गया है कि थीटा का मान हमको पहले दे रखा है। थीटा का मान कितना दे रखा है मेरे भाई? साठ डिग्री, है ना? कितना दे रखा है? साठ डिग्री दे रखा है। देखो थीटा का मान पहले दे रखा है साठ डिग्री, है कि नहीं? तो हम क्या करेंगे मेरे भाई, इसी फॉर्मूला पे हम इसको तोड़ेंगे और इसी फॉर्मूला पे जब तोड़ेंगे तो ढाल हमें प्राप्त हो जाएगा, क्योंकि m1 जो है, m1 तो हमारे पास ये हो जाएगा पहला रेखा का ढाल दो, और m2 निकालना रहेगा तो हम आसानी से इस पर निकाल सकते हैं, है कि नहीं? कोई दिक्कत नहीं देखा दिक्कत, क्योंकि एक रेखा ये है, एक रेखा ये है, जब दो रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद करे तो ये फॉर्मूला टेन थीटा बराबर लगा देते हैं। तो ये हमारे पास फॉर्मूला है, तो आइए लगाते हैं बुआ तू इधर आ। तो ये फॉर्मूला है, ये इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं हल, तो हमने लिख दिया मेरे भाई हल, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, ये मैंने लिखा हल। अब हम क्या करेंगे भाई, यहाँ पे पुट करेंगे। चलिए शुरू करते हैं मेरे भाई। ये बताओ, ये टेन थीटा है तो लिखेंगे टेन थीटा, हमने टेन थीटा लिखा, लेकिन थीटा के स्थान पे दे रखा पहले से साठ डिग्री, क्योंकि प्रतिच्छेद किया है ना, काटा है कितना साठ डिग्री, तो साठ डिग्री लिखेंगे, हमने साठ डिग्री लिख दिया। ये मापांक मॉडुलस है तो हम मॉडुलस का चिन्ह लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। M two minus M one, भैया एम टू तो हमको ज्ञात करना है ना, यानी दूसरी रेखा की ढाल ज्ञात करनी है। हम लिखेंगे यहाँ एम टू और माइनस के एम वन, एम वन दे रखा है दो जनाब, तो हम लिखेंगे दो, हमने दो लिखा। अब ये देखो बटा लगाएंगे, उसके बाद एक और प्लस में M one into M two है। एम वन का मान कितना है मेरे भाई, एम वन का मान दो है, तो लिखेंगे हम क्या दो और गुने में एम टू लिख देंगे, तो ये हमारे पास एम टू आ जाएगा, ये आ गया है ना। अब ये टेन साठ डिग्री, टेन साठ डिग्री की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए क्या होती है मेरे भाई। टेन साठ डिग्री की वैल्यू होती है रूट अंडर थ्री, तो हम लिखेंगे रूट अंडर थ्री और बराबर में है ना, बराबर में ये आ जाएंगे क्या एम टू माइनस के दो और बटे में एक प्लस में टू एम टू लिख सकते हैं, टू एम टू है ना। लो ये मैंने निकाल लिया। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं मेरे भाई, है ना, यहाँ से आप गुना कर सकते हैं, इसके नीचे एक छिपा रहता है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन गुना कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एक से गुना करेंगे इसमें तो कितना होगा हमारे पास, है ना। अच्छा एक चीज याद रखना, ये है हमारे पास मॉडुलस, तो ये क्या होता है, ये प्लस ही माइनस दोनों में होता है। क्या होता है, प्लस माइनस दोनों में होता है। तो या तो आप एक बार प्लस का ले लो या एक बार माइनस का ले लो। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि अगर हम यहाँ पे प्लस वाला लेते हैं तो इसमें तो कोई परिवर्तन नहीं, अगर जैसे ही माइनस वाला लेते हैं तो हमारा चिन्ह परिवर्तन हो जाएगा। माइनस वाला लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारे पास प्लस का एम टू है वो हो जाएगा माइनस का एम टू, और ये माइनस का दो है वो हो जाएगा प्लस का दो। तो हम यहाँ पे प्लस का दो पहले लिख देते हैं, आई प्लस का एम टू वो हो जाएगा माइनस का एम टू, ठीक है, और बट्टे में ये जैसा है वैसा रख सकते हैं, एक प्लस में दो एम टू, ठीक है, ये हमारे पास आ गया। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो रूट थ्री के बराबर एक बार ये भी ले सकते हो और रूट थ्री के बराबर एक बार ये भी ले सकते हो। कोई भी लेकर के आप आंसर आप इसको निकाल देंगे या दोनों पर आप सॉल्व कर सकते हैं। तो हम पहले क्या करते हैं भाई, हम सॉल्व कर लेते हैं इसको लेकर के इससे सॉल्व कर लेते हैं। तो आइए हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे क्या, रूट अंडर थ्री बराबर में वो क्या दिया गया है, दो माइनस में एम टू और बटे में क्या दिया गया है, एक प्लस में टू एम टू। इसके नीचे एक छिपा रहता है, आर पर गुना कर लें। चलो एक से इन सभी में गुना करेंगे तो कितना होगा, या फिर रूट थ्री से इस सब में गुना करेंगे तो कितना होगा, है ना। तो क्या दिक्कत है, कहीं से भी गुना आप कर सकते हैं। एक से इसमें गुना करेंगे तो दो, ठीक है, और माइनस के ये एम टू है तो एम टू रहेगा बराबर में। रूट अंडर थ्री से एक में गुना करेंगे तो रूट अंडर थ्री हो जाएंगे, और प्लस का तो प्लस का, रूट अंडर थ्री से टू एम टू में गुना करेंगे तो दो root under three M two हो जाएंगे। हमने एम टू कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब एम वाले को एक साथ, अब विदाउट एम वाले को एक साथ हम कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। लो कैसे करेंगे, देखो ये दो है ना, तो हम क्या करते हैं दो लिख देते हैं, ठीक है। रूट अंडर थ्री प्लस का इधर आया तो माइनस का रूट अंडर थ्री कर देते हैं, और बराबर में माइनस का एम टू है उधर गया तो प्लस का एम टू हो जाएगा, और प्लस की पहले से कितना है मेरे भाई, ये प्लस का हमारे पास कितना है, आ, दो root under three M two है तो एम टू, ये मैंने लिख दिया, हाँ भाई लिख दिया। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे आसानी से। देखो इसको हम सॉल्व करेंगे क्या, जैसे कि इसमें कॉमन ले लो, पहले आप क्या करो दो माइनस के रूट अंडर थ्री तो रूट अंडर थ्री हमने लिख दिया है ना, एम टू इधर भी M two, M two common ले सकते हैं बराबर में, एम टू अगर कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, इधर बचेगा एक, हम यहाँ पे एक लेंगे, क्योंकि एम टू कॉमन लेने का मतलब क्या होता है, कॉमन लेने का मतलब होता है भाग देना। अगर एम टू कॉमन लिए इसका मतलब एम टू से एम टू में भाग देंगे तो एक प्लस तो प्लस, ठीक है, और एम टू से दो root under three M two में भाग देंगे तो एम टू से एम टू कट जाएगा तो बचेगा क्या, दो रूट अंडर थ्री, है ना, ये हमारे पास आ जाएगा। अब देखिए एम टू ये गुना में है तो यहाँ पे रहेगा ये गुना वाला जो है इधर इधर आएगा तो बट्टा में जाएगा, तो हम कह सकते हैं यहाँ पे क्या, ये दो माइनस के रूट अंडर थ्री और ये हो जाएगा बटा में, ये गुना में है तो इधर आ जाएगा बटा में एक प्लस के दो रूट अंडर थ्री, बराबर में एम टू, मतलब दूसरी रेखा का ढाल हमारे पास ये आ गया है ना। तो हम यहाँ पे लिख देते ये हमारे पास क्या आया, तो दूसरी रेखा का ढाल आया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। जब दूसरी रेखा की ढाल पता हो और आपको बिंदु पता हो तो दूसरी रेखा का समीकरण भी आपको आसानी से निकल जाएंगे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, दूसरी रेखा का समीकरण आसानी से निकाल लेंगे। हम क्या करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं, है ना। चलो छोटा कर लेते हैं, क्या दिक्कत है, देखते हैं सिलेक्ट होता है कि नहीं। हम्म, हो गया, आजा मेरे भाई, ये हो गया, ये इस साइड कर देते हैं। ओके, अब हम क्या करेंगे, इधर सॉल्व करते हैं, इधर, ठीक है, ये हमारे पास आ गया। अब इसमें हम सॉल्व क्या करेंगे, तो हमारे पास ढाल है, हम लिखेंगे कि चूंकि एम टू यानी दूसरी रेखा की ढाल हमारे पास है, कितना है, आ, देख सकते हो दो माइनस के रूट अंडर थ्री और बटा में कितना है भाई, वन प्लस के दो रूट अंडर थ्री है। और बिंदु हमारे पास कितना है मेरे भाई, बिंदु जो है वो दे रखा है कितना, दो कॉमा तीन दे रखा है, है कि नहीं। अब आपको पता करना है, जैसे ये बिंदु है ना, तो एक को क्या मानते हैं एक्स जीरो, एक को मानते हैं वाई जीरो, ये हमारे पास आ गया है ना। अब ये हमारे पास जब आ गया तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से तुम जाओ ऊपर, तुम तुम्हारा सेटिंग ऊपर करते हैं, ठीक है, ये ऊपर कर दिया मैंने। अब यहाँ से हम क्या करेंगे मेरे भाई, रेखा का समीकरण ज्ञात करने का फॉर्मूला लगाएंगे, लिखेंगे अब, अब रेखा का समीकरण, समीकरण बराबर क्या होता है फॉर्मूला भाई, वो होता है y माइनस के वाई जीरो बराबर m इंटू एक्स माइनस में एक्स जीरो। तो हम निकाल रहे दूसरी रेखा का समीकरण ना, तो यहाँ पे एम टू कर देते हैं, कोई दिक्कत, फॉर्मूला तो वही रहेगा। अब यहाँ पे लगा दो, y की वैल्यू कितनी है मेरे भाई, y की वैल्यू तो है ही नहीं, y लिख दो, और माइनस में वाई जीरो की वैल्यू कितनी है मेरे भाई, वाई जीरो की वैल्यू तीन है तो तीन लिख दो, बराबर में एम टू का मान कितना है मेरे भाई, एम टू का मान ये है, क्या दिया गया है दो माइनस के रूट अंडर थ्री और बटा में कितना है भाई वन प्लस में दो रूट अंडर थ्री, राइट, ये मैंने कर दिया गुने में एक्स माइनस एक्स जीरो, तो ये हो जाएगा एक्स और माइनस एक्स जीरो की वैल्यू कितनी है दो, तो हम लिखेंगे दो, हमने गुना कर दिया है ना। अब इसको हम इधर से सॉल्व करेंगे तो क्या होगा मेरे भाई, इसके नीचे तो पूरे के नीचे एक छिपा ही है, हम क्या करेंगे एक से इन सभी में गुना और इससे इसमें गुना कर सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत नहीं, कर देते हैं सर। एक से इन सभी में गुना करेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा, दो माइनस के रूट अंडर थ्री आएगा और ऊपर वो क्या है हमारे पास एक्स माइनस के दो तो दो, ये आ गया बराबर में, इससे इसमें गुना करो अब भाई हम देखते हैं क्या y से इस पूरे में गुना करेंगे तो हमारे पास y into one plus के दो रूट अंडर थ्री आ जाएंगे, ठीक है, हमने कर दिया। अब माइनस तीन से इस पूरे में गुना करो तो कर देते हैं सर, माइनस तीन से अगर गुना करेंगे एक में तो हमारे पास हो जाएगा माइनस के तीन, ठीक है, माइनस प्लस में गुना करेंगे तो माइनस, अब तीन से दो रूट अंडर तीन में गुना करेंगे तो तीन दूना छः, छः रूट अंडर थ्री आ जाएंगे। लो हमने कर दिया छः, ओके। अब यहां से क्या करो, x वाला है इसको भी आप गुना कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, चलो गुना करिए देते हैं भैया। x से इन सभी में गुना करेंगे तो क्या होगा हमारे पास, वो हो जाएगा x इंटू दो माइनस के रूट अंडर थ्री, हमने गुना कर दिया। अब माइनस दो से इस पूरे में गुना करेंगे तो क्या होगा, तो देखिए माइनस दो से अगर गुना करेंगे दो में तब माइनस के हो जाएंगे चार, माइनस दो से माइनस रूट अंडर थ्री में गुना करेंगे तो कितना होगा, तो माइनस दो से माइनस रूट अंडर थ्री में गुना करेंगे तो माइनस माइनस प्लस, तो ये हो जाएगा दो रूट अंडर थ्री, हमने गुना कर दिया, और बराबर में y इंटू वन प्लस के दो रूट अंडर थ्री, ठीक है, और माइनस का ये हमारे पास तीन और माइनस का छः रूट अंडर थ्री। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। Y वाले को, y और x वाले को एक साथ कर लो, बाकी को उधर भेज दो। तो हम कर लेते हैं x इंटू दो माइनस के रूट अंडर थ्री आ गए। अब ये जो प्लस वाला y जो है ना इधर आ गया, माइनस के y इंटू वन प्लस के दो रूट अंडर थ्री, ठीक है, ये पूरा का पूरा आ गया। बराबर में इधर माइनस के तीन तो तीन, माइनस के छः रूट अंडर थ्री तो छः रूट अंडर थ्री हो गया। अब इस सबको उधर भेजो, माइनस के चार है उधर गया तो प्लस का चार हो गया, है ना। अब देखिए प्लस का चार तो हो ही गया। अब उसके बाद क्या है, प्लस का दो रूट अंडर थ्री है तो उधर लेके जाएंगे तो क्या होगा, माइनस का, माइनस का दो रूट अंडर थ्री हो जाएगा। ये हमने कर दिया, हाँ भैया हमने कर दिया। अब कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, देखिए माइनस तीन और प्लस चार है तो माइनस तीन और प्लस चार कितना होगा, है ना, माइनस तीन और प्लस चार हो जाएंगे भाई मेरे आ, प्लस का एक, ये हो गया, ठीक है। अब देखिए माइनस के छः रूट अंडर तीन और माइनस के दो रूट अंडर तीन, इन सबको जोड़ेंगे तो कितना होगा, तो ये हो जाएगा माइनस के छः दो आठ, माइनस के आठ रूट अंडर तीन, ये हमारे पास आ गया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। कहोगे सर ये तो बुक में आंसर है नहीं, कुछ अजीब तरीके से है, तो यार वो भी मैं बता देता हूँ। वैसे अगर मैं यहाँ पे छोड़ दूँ तो कहेंगे आप लोग कि सर गलत बता दिए। अरे ये सही है, बस अगर आपको चाहिए आंसर लाना बुक वाला तो आप क्या करो, इस साइड माइनस कॉमन ले लो, है ना, और इस साइड भी माइनस कॉमन ले लो, बात खत्म। या दोनों तरफ माइनस से गुना कर दो, वही बात होता है। इस साइड भी माइनस से गुना करो, इस साइड भी माइनस से गुना करो, तो वही बात है। मान लो कि इस साइड अगर माइनस से गुना करेंगे तो जो प्लस वाला वो माइनस वाला, और जो माइनस वाला वो प्लस वाला। तो इसमें अगर माइनस से गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा माइनस के एक्स इंटू के दो माइनस के रूट अंडर थ्री, और ये माइनस का है तो इसमें गुना कर देंगे, क्योंकि माइनस से गुना कर रहे हैं तो जो माइनस का वो तो हो जाएगा प्लस का, y इंटू एक प्लस के दो रूट अंडर थ्री, ये हुआ। अब देखो इस साइड भी माइनस से गुना करेंगे ना तो ये प्लस का है ना, जब ये प्लस का है तो ये हो जाएगा क्या, माइनस का एक हो जाएगा, आई माइनस का है तो ये हो जाएगा प्लस का, है ना, आठ रूट अंडर थ्री। बस ये हमारे पास आंसर आ गया। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। या फिर आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो, यहाँ पे आठ रूट अंडर थ्री पहले आ माइनस का एक उधर बाद में भेज दो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो सॉरी यहाँ पे माइनस का एक है ना, तो माइनस का एक लिख दो मेरे भाई, माइनस का एक लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये तीन है, ठीक है, तीन सही कर देता हूं मैं, ओके लो। तो ये हमारे पास क्या आ गया, आंसर निकल के आ गया। तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया मेरे भाई, ठीक है। वीडियो पसंद आ रही तो लाइक करना और दोस्तों को भी शेयर करना। हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं, ओके। अब हम क्या करते हैं, प्रश्न क्रमांक बारह को सॉल्व करते हैं। हेलो हेलो, तो प्रश्न क्रमांक बारह क्या कहता है कि बिंदुओं इतना और इतना को मिलाने वाली रेखा के लंब समद्विभाजक रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। ये तो बड़ा सिंपल है, हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। इसको हम सॉल्व कर देते हैं, क्लास टेंथ में जैसे आप लोग सॉल्व करते हैं ना, उस हिसाब से इसको सॉल्व कर देते हैं। ये बिंदु ये बिंदु है, मान लो कि ये हमारे पास रेखा है और बिंदु हमारे पास क्या है, एक तीन कॉमा में चार, और उसके बाद क्या दिया गया है, माइनस एक कॉमा में दो दे रखा है, हमने रख दिया। तो ये और ये को मिलाने वाली जो रेखा है, तो रेखा खंड के लंब समद्विभाजक रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। यानी इसको क्या करता है, लंब जो होता है ना, सम समद्विभाजक करता है, मतलब समान दूरी पर बांट देता है ये, ठीक है। तो इसका हमें क्या करना है भाई, समीकरण ज्ञात करना है, यानी इस रेखा का समीकरण ज्ञात करके बता देना है। हम कैसे ज्ञात करके बताएंगे मेरे भाई, हम इसको मान लेते हैं, चलो ये ए है और इसको मान लेते हैं बी, इस बिंदु को मान लेते हैं पी, है ना, क्या मान लेते हैं पी। हम कैसे ज्ञात करेंगे, हम क्या करेंगे भाई, जैसे कि समद्विभाजक मतलब समान दूरी में, तो ए पी बराबर पी बी कह सकते हैं, मतलब जितना दूरी ए पी की होगी उतनी ही दूरी पी बी की होगी, है कि नहीं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले हल।
जितनी दूरी ए से लेकर पी की होगी उतनी ही दूरी बी से लेकर के पी तक या पी से लेकर बी तक की होगी, यही ना कहेंगे। तो ये बिंदु पी क्या है वो हम नहीं जानते हैं, तो मान लेंगे माना बिंदु पी, क्या मान ले, आ, जेड और नहीं तो कुछ भी मान सकते हैं, चलो एच और के मान लेते हैं। माना बिंदु एच कॉमा के हमने मान लिया, माना बिंदु पी। ओके, अब हम क्या करेंगे, ए से पी की दूरी पहले ज्ञात करेंगे दूरी सूत्र से। दूरी सूत्र सबको पता है क्या होता है, एक्स टू माइनस के एक्स वन का whole square plus Y two minus के वाई वन के, सॉरी वाई वन के होल स्क्वायर का रूट अंडर, यही ना होता है, इसी पे पुट करेंगे। तो हमारे पास ये क्या हो जाएगा, ये एक्स वन, ये वाई वन, ये हमारे पास एक्स टू, ये हो जाएगा वाई टू। ए पी की दूरी ज्ञात कर रहे हैं तो चलो निकाल देते हैं। एच माइनस के तीन का होल स्क्वायर सूत्र पे इस पे हम पुट कर रहे हैं, सबको आना चाहिए, प्लस में Y two minus Y one है, मतलब क्या हुआ कि के माइनस के फोर, के माइनस के फोर का होल स्क्वायर और इसका कर देते हैं रूट अंडर फोर। तो ये हमने रूट अंडर फोर कर दिया। आ, अब बराबर में पी बी की दूरी, पी से लेके बी तक की दूरी निकाल लो। तो हम अगर इसको एक्स वन मान लें, इसको वाई वन मान लें, तो ये हमारे पास क्या है, एक्स टू, ये वाई टू, निकाल सकते हैं आसानी से। कैसे निकालेंगे, तो एक्स टू माइनस के एक्स वन बोले तो माइनस एक माइनस के हो जाएगा एक्स वन यानी एच, इसका हो जाएगा भाई होल स्क्वायर, ठीक है, और प्लस में वाई टू माइनस के वाई वन, तो वाई टू हमारे पास दो है और माइनस के वाई वन हमारे पास के है, इसका कर दो होल स्क्वायर, इसका कर देंगे रूट अंडर, है ना। आप कह सकते हैं ये रूट से ये रूट कैंसिल हो जाएगा, सबको पता है, है ना, या दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे तो ऐसे भी रूट कैंसिल हो जाएगा, ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, एच माइनस तीन का होल स्क्वायर मतलब ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे, तो ए स्क्वायर मतलब H square plus B square मतलब तीन का स्क्वायर नौ, और माइनस टू ए बी तो तीन दूना छः एच हो जाएगा, मैंने तोड़ दिया। अब प्लस में के माइनस के फोर है मतलब ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे जाएगा, तो ए स्क्वायर मतलब के स्क्वायर, अब plus B square, B square मतलब चार का स्क्वायर मतलब सोलह, ये ना होगा, तो बी स्क्वायर मतलब चार का स्क्वायर सोलह और माइनस के टू ए बी तो माइनस टू ए बी यानी चार दूना आठ के हो जाएगा, ये हमारे पास आ गया। बराबर में इसको तोड़ो, माइनस एक माइनस एच इसका होल स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो प्लस का एक हो जाएगा, ए स्क्वायर अब plus B square, B square मतलब एच स्क्वायर करेंगे, है ना, ए माइनस बी के फॉर्मूला लगा रहे हैं, और माइनस टू ए बी तो देख लो माइनस टू ए बी करेंगे तो माइनस ई हो गया टू और गुने में ए के जगह पे हमारे पास माइनस के एक है, गुने में बी के जगह पे एच है, टू ए बी, सबको गुना करेंगे तो माइनस प्लस टू एच हो जाएगा प्लस का, तो डायरेक्ट प्लस का टू एच हम लिख देते हैं, ये दर्शा दिए हैं।
प्लस के टू एच हमने लिख दिया, ओके। अब जो कटने वाला है उसको काटो, ये एच से एच स्क्वायर कैंसिल, और कुछ कटने वाला है आए कि नहीं कटने वाला है? अच्छा सॉरी, इसी को ना सॉल्व किए अभी, ये तो अभी बाकी है ना, तो उसको भी सॉल्व कर दो, ये बाकी है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर बोले तो चार, आप प्लस बी स्क्वायर मतलब के स्क्वायर, आप माइनस टू ए बी तो माइनस टू ए बी तो टू ए बी ये होगा दो दूना चार के हो जाएगा। अब कटने वाला है तो काटो, क्या क्या कटने वाला है देख लो, एच स्क्वायर से स्क्वायर कट गया, के स्क्वायर से के स्क्वायर ये भी कट गया, है ना। अब क्या करेंगे, ये कट गया ना, तो अब यहाँ पे लिखेंगे, देखिए सोलह और नौ कितना होता है, पच्चीस हो गया, माइनस में छः एच होगा, छः एच हो गया बराबर में, इधर क्या बचा, इधर बचा चार और एक पाँच हो गया, दो एच, दो एच बच गया ना, चार एक पाँच, तो प्लस का टू एच और माइनस का फोर के बचा इधर, है ना। अब क्या करेंगे मेरे भाई, इधर तो के वाला तो बचा नहीं, चलिए कोई बात नहीं, नहीं बचा तो नहीं बचा, और क्या, तो अरे आठ के तो बचा ही हुआ है ना, इधर का आठ के है ना, आठ के बचा हुआ है, तो ये वाला माइनस के आठ के लिख लेते हैं, माइनस के आठ के कहीं पे, चलो ये सब ध्यान पे देखना है, और क्या, ये उधर का है माइनस के आठ के, ये बचा था, ए अठारह के, हद है यार, आठ के लिखना, ये हो गया। अब ना ना कुछ बचा हुआ है, सब कर दिया, नौ सोलह नौ पच्चीस माइनस के छः छः ये आठ के हो गया, इधर का मैंने इधर लिख दिया चार और एक पाँच हो गया, हाँ टू एच और माइनस के फोर, सबको इस साइड लिया है ना। तो करते हैं क्या, ट्वेंटी फाइव माइनस के छः एच माइनस के आठ के इधर लाओ, ये प्लस का इधर आ गया माइनस के पाँच, प्लस का इधर आ गया माइनस के दो एच, ये माइनस का इधर आ गया तो प्लस का फोर के बराबर में जीरो। हाँ घटाना बढ़ाना सब कर लो। देखो पच्चीस में से पाँच जाएगा तो बीस, चलिए बीस हो गया, छः गो एच आ दो गो एच माइनस के है सब, तो माइनस के आठ गो एच, चलिए ठीक है, माइनस के आठ गो के आ प्लस के चार गो के, तो माइनस के चार गो के हो जाएगा, है ना, और बराबर में जीरो। इसमें कॉमन होने वाला है क्या? होने वाला ही होगा, ऐसा थोड़ी ना होगा कि नहीं होगा, है ना। तो कॉमन ना लेने का लेना है तो ऐसा करो कि चार कॉमन तो हो जाएगा मेरे ख्याल से, चार हो ही जाएगा कॉमन, तो चार ले लेते हैं। चलो अगर हम चार कॉमन लेंगे तो ये चार पंचे बीस कटेगा, ये चार दूना आठ कटेगा, तो इसको पहले लिख लेते हैं, या माइनस ले ले, माइनस पहले लेते हैं, माइनस के ले लेंगे, जितने भी माइनस वाला है सब प्लस हो जाएगा इसलिए, ठीक है। तो माइनस के चार कॉमन ले लेंगे, तो इसको मतलब जो भी कॉमन लेते हैं उसमें हम भाग देते हैं, इसको हम लास्ट में भाग देंगे, इसको लास्ट में रखेंगे। माइनस चार से माइनस चार के में भाग देंगे, या फिर माइनस चार से माइनस आठ एच में भाग देंगे तो कितना होगा, माइनस माइनस प्लस, और चार दूना आठ दो एच बचेगा, ठीक है। इसको भाग दिए, माइनस चार से माइनस फोर के में भाग देंगे तो माइनस माइनस प्लस, है ना, क्या हो जाएगा प्लस, और चार से चार में भाग देंगे तो कट जाएगा तो बचेगा के। अब माइनस चार से बीस में भाग देंगे तो कितना होगा बताइए, माइनस चार से अगर हम बीस में भाग देते हैं तो ई हो जाएगा चार पंचे बीस, यानी माइनस के पाँच, ये आ गया बराबर में जीरो। देखिए माइनस चार है, पक्षांतर करेंगे उधर तो वो जीरो ही हो जाएगा, इसका कहानी खत्म। तो हमारे पास बचा क्या, हमारे पास बच जाएगा टू एच प्लस के के और माइनस के पाँच बराबर में जीरो, है ना। इसे ऐसे लिख सकते हैं, एच और के क्या है हमारे पास, आप गौर करेंगे एच और के कुछ और नहीं, ये जो एच देख रहे हैं ना, एच, एच वास्तव में जो पहला होता है वो एक्स माना जाता है और दूसरा होता है वाई माना जाता है। मतलब एच हो गया एक्स और के हो गया वाई, तो दो एच के जगह पे रखेंगे एक्स और प्लस में के के जगह रखेंगे वाई, ठीक है। आ, ये हो गया और माइनस के पाँच बराबर में जीरो, है ना। इसको ऐसे लिख सकते हैं कि टू एक्स प्लस के वाई माइनस पाँच है, पक्षांतर करेंगे तो प्लस का पाँच, ये हमारे पास आंसर आ गया, है ना। कहता है ना को मिलाने वाली लंब समद्विभाजक रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। हमने क्या किया, यहाँ पे समीकरण ज्ञात कर लिया, दो एक्स प्लस के वाई बराबर पाँच, ये आंसर हमारे पास आ गया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत मेरे भाई। तो क्वेश्चन नंबर बारह को आपने सॉल्व कर लिया, ठीक है। बहुत आसान है, जब आप प्रैक्टिस कर लेंगे, वैसे हम चाहे तो कूद जाएंगे तुरंत सॉल्व कर देंगे, है ना, लेकिन आपको समझाना है मेरे भाई, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अगला प्रश्न सॉल्व करेंगे। आइए अब हम सॉल्व करते हैं क्या भाई इस प्रश्न को और देखते हैं, है ना। तो प्रश्न क्रमांक तेरह क्या कहता है मेरे भाई, प्रश्न क्रमांक तेरह कहता है कि बिंदु इतना से रेखा पर डाले गए लंबपाद के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। ये बड़ा सिंपल है, हमने फॉर्मूला लिख दिया है कि अगर कोई बिंदु और रेखा के बीच, है ना, देखिए बिंदु से रेखा पर डाले गए लंबपाद के अगर निर्देशांक कोई कहे निकालने के लिए, तो आप ये फॉर्मूला लगाएंगे x माइनस एक्स वन बटे में ए बराबर y माइनस के वाई वन बटे में बी बराबर माइनस बाहर रहेगा और ब्रैकेट में ए एक्स वन प्लस के बी वाई वन और प्लस के सी बटे में A square plus B square. तो हमारे पास ये बिंदु है, जो बिंदु आप देख रहे हैं इसमें हम क्या करेंगे, एक को मानेंगे एक्स वन और एक को मानेंगे वाई वन, ठीक है। और ये हमारे पास रेखा है, इस रेखा की तुलना करेंगे क्या, ए एक्स वन पे और प्लस के बी वाई वन पे और प्लस के सी पे। इससे पता चला कि ए की वैल्यू तीन है, बी की वैल्यू चार है और सी की वैल्यू क्या हमारे पास है, सोलह है। कोई दिक्कत?
यहाँ पे कोई दिक्कत होगा ही नहीं। अब फॉर्मूला ये है हमारे पास, निकाल के और सॉल्व कर लो। यहाँ पे लिखेंगे कि बिंदु तथा रेखा ये पर डाले गए लंबपाद के निर्देशांक बराबर, और ये फॉर्मूला लिख देंगे और फिर सॉल्व करेंगे। तो ये स्टेप आप लोग लिख लेना, तो मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ। चलो क्या दिक्कत है, ये भाई तू इधर आ, इधर आ, ये आ गया इधर, मैं लिख देता हूँ। चलो अरे ओके, ये हमारा क्या हुआ, तो लिखा गया एक प्रकार से। चलिए अब इसी पे हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, राइट। अच्छा ये क्या है, ये सब शायद कुछ और होगा। अरे रे ये तो कॉपी वाला हो गया है, सॉरी, ए धत तेरी के, सॉरी सॉरी, ज़्यादा माथा पेची नहीं करना है। ये लो हमने रख दिया। अब क्या करेंगे, चलिए पुट करते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, x माइनस के एक्स वन है, x की वैल्यू तो हमारे पास है ही नहीं, तो हम लिखेंगे x और माइनस में एक्स वन कितना है, माइनस एक, तो माइनस माइनस प्लस का एक, देखो एक्स वन हमारे पास माइनस के एक बटे में a, a की वैल्यू हमारे पास तीन है बराबर y है ना, y माइनस के वाई वन, तो y माइनस के वाई वन की वैल्यू कितना है तीन, तो तीन लिखेंगे और बटे में b का मान कितना है, b का मान है माइनस के चार, तो लिखेंगे माइनस के चार, हमने लिख दिया। अब क्या करेंगे, बराबर में माइनस है तो माइनस बाहर रहने दो। अब देखो a, a की वैल्यू कितनी है भाई, a की वैल्यू तीन है, तीन गुने में एक्स वन, एक्स वन हमारे पास माइनस के एक है। अब यहाँ पे देखिए प्लस है ना, आ, पहले b देखिए, b का मान कितना है मेरे भाई, b का मान है यहाँ पे माइनस के चार, तो प्लस और माइनस में गुना करेंगे तो माइनस ही हो जाएगा, तो माइनस ही रहने दो, चार हो जाएंगे और गुने में वाई वन की वैल्यू कितनी, वाई वन की वैल्यू तीन है तो तीन, और प्लस के सी, सी की वैल्यू कितनी है माइनस के सोलह है, तो माइनस के सोलह डायरेक्ट कर देते हैं, है ना, माइनस के सोलह, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, और बटे में A square plus B square, A square मतलब तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ, और प्लस में बी स्क्वायर तो बी हमारे पास माइनस चार, चार का स्क्वायर मतलब माइनस चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह हो जाएगा। ये हमने कर दिया। अब इसको हम सॉल्व करते हैं। अब यहाँ से हम क्या करेंगे मेरे भाई, देखो यहाँ पे लिख देंगे क्या, x प्लस के एक बटा में तीन और बराबर में y माइनस के तीन बटे में माइनस के चार, ये मैंने लिखा बराबर में, इसको सॉल्व करो। देखो तीन से माइनस एक में गुना करेंगे तो माइनस के तीन, माइनस तीन से माइनस में गुना करेंगे तो माइनस का माइनस माइनस प्लस, प्लस का हो जाएगा तीन, ठीक है। चार तीन बारह, तो बारह माइनस के बारह में गुना करेंगे माइनस से तो प्लस का बारह, और माइनस माइनस गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा प्लस का ये हो जाएगा सोलह, और बट्टे में कितना हो जाएगा सोलह नौ पच्चीस, ठीक है। देखिए यहाँ से आपको तो एक्स वाई का मान ज्ञात करना है ना, कैसे ज्ञात करेंगे, ये वाला इसके बराबर रखना और ये वाला इसके बराबर रखना, तो और रख लेते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, x प्लस के वन बटा में तीन और बराबर में इस सबको सोलह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह दो तीस, इकतीस, इकतीस बटा में हो जाएगा ये पच्चीस। एक बार इसके बराबर रख दिया, अब गुना कर लो तो कितना होगा देखो, गुना करेंगे तो हम देख रहे हैं इससे इसमें गुना और इससे इसमें गुना कर रहे हैं ना, रहने दो, ये हमारे पास गुना कर लो। जैसे ये x का वैल्यू डायरेक्ट निकाल रहे हैं तो ध्यान से देखना, डायरेक्ट निकालना सीखो। हम x का मान निकाल रहे हैं, हम क्या करेंगे 25 इसमें हम गुना नहीं कर रहे हैं, हम केवल तीन से गुना कर रहे हैं। तिरछी गुना है मतलब आर पर गुना, इससे मन है हमको नहीं गुना करने का, हमको सिर्फ मन है कि तीन से इकतीस में गुना करने का, तो हमरा कोई रोकेगा नहीं रोकेगा। तो बराबर में ये हो जाएगा तीन से इकतीस में गुना करेंगे तो तीन एकम तीन और तीन तीन नौ, तिरानवे हो जाएगा, और बटा में पच्चीस है तो पच्चीस। ये प्लस का एक था, बराबर से इधर लाएंगे तो माइनस का एक, बस कैलकुलेशन कर दिए हम। अब इसके नीचे तो एक छिपा ही रहता है, ये हो जाएगा पच्चीस और ये हो जाएगा तिरानवे और ये हो जाएगा पच्चीस, ठीक है। इसको सॉल्व कर दिए तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तिरानवे में से पच्चीस घटाओ तो तेरह, आठ पाँच तेरह, ये हो जाएगा आठ, ठीक है। ये बचा सात, है ना, सॉरी आठ, आठ में से दो जाएगा तो छः, अड़सठ और बटा में पच्चीस, तो x की वैल्यू ये आई। अब हम निकालेंगे y का मान, तो y का मान निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसके बराबर आप रखेंगे, इधर इधर सॉल्व हो जाएगा, इधर सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। Y माइनस के थ्री और बटे में माइनस के फोर है तो फोर, और बराबर में कितना है सबको जोड़े तो इकतीस बटा में पच्चीस, ठीक है। चलो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट y की वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। माइनस चार से इकतीस में गुना कर लो तो चार एकम चार, चार तिहाई बारह, माइनस के एक सौ चौबीस और ये बटा में पच्चीस, माइनस का तीन उधर है तो प्लस का तीन, इसके नीचे एक छिपा रहता है ना, ये हो जाएंगे पच्चीस, तो ये हो जाएगा माइनस के एक सौ चौबीस और प्लस में पच्चीस तिहाई पचहत्तर। अब y की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे भाई, घटा दो ना पचहत्तर में से, तो ये चौदह, चौदह में से पाँच घटाओ तो नौ पाँच चौदह, है ना, ये बचा कितना ग्यारह, है ना, और ग्यारह में से सात गया तो सात चार ग्यारह चार, माइनस के उनचास बटा में पच्चीस, y की वैल्यू आ गई, है ना। तो कहता है कि डाले गए लंब के निर्देशांक ज्ञात करने के लिए तो हम लिखेंगे अतः, यहाँ पे लिख देते हैं अतः डाले गए लंब के निर्देशांक बराबर, निर्देशांक बराबर क्या आएगा, पहले x की वैल्यू लिख दो, तो x की वैल्यू हमारे पास कितना है अड़सठ तेरी के इधर आ, हम्म, कितना है x की वैल्यू अड़सठ और बटा में कितना है मेरे भाई, अड़सठ बटा में पच्चीस है तो पच्चीस। और दूसरा क्या है, y की वैल्यू माइनस के उनचास और बटा में कितना है ट्वेंटी फाइव, ये आ गया। तो ये हमारे पास आंसर निकल के आया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो आपने प्रश्न क्रमांक तेरह को भी आपने क्या किया, बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। अब हम क्या करेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे। आइए अब हम क्या करते हैं, प्रश्न क्रमांक चौदह को हम सॉल्व करते हैं। प्रश्न क्रमांक चौदह क्या कहता है मेरे भाई, ध्यान से देखना, हेलो हेलो, है ना। तो प्रश्न क्रमांक चौदह कहता है कि मूल बिंदु से रेखा y बराबर एम एक्स प्लस सी पर डाला गया लंब रेखा से बिंदु माइनस एक कॉमा दो पर मिलता है, तो m और c के मान ज्ञात करना है। आपको m और c की वैल्यू आपको पता करनी है, कोई दिक्कत नहीं, बड़ा सिंपल से निकल जाएगा। सबसे पहली बात है मूल बिंदु, तो हम क्या करते हैं, एक डायग्राम बनाते कुछ इस तरीके से हमने डायग्राम बनाया। मूल बिंदु आपको पता है ये मूल बिंदु है और मूल बिंदु का मान जीरो कॉमा जीरो होता है, ये मैंने कर दिया। तो मूल बिंदु से रेखा, ये रेखा है y बराबर एम एक्स प्लस सी, है ना, तो इस रेखा पर डाला गया लंब, मान लो एक रेखा हमने यहाँ पे खींचा और इस रेखा का मान जो यानी रेखा का वैल्यू जो दे रखा है वो y बराबर एम एक्स प्लस के सी दे रखा है, एम एक्स प्लस के सी हमने कर दिया, ठीक है। अब इस रेखा पर डाला गया लंब मूल बिंदु से, तो लो ये मूल बिंदु से रेखा पर डाल दिया लंब, तो डाल देने के बाद लंब क्या कहता है, डाला गया लंब रेखा से बिंदु, कहता है कि रेखा से बिंदु माइनस एक कॉमा दो पर मिलता है, मतलब मूल बिंदु से ये लंब डालें तो कितना पर बिंदु मिलता है भाई, माइनस के एक कॉमा दो पर, माइनस एक कॉमा दो पर मिलता है। तो m और c की वैल्यू हमें पता करनी है, ये तो बड़ा सिंपल है। हम क्या करेंगे भाई, अगर रेखा का ढाल ज्ञात कर लेंगे यानी m की वैल्यू ज्ञात कर लेंगे तो m हमारे पास उससे निकल जाएगा, m और मतलब ढाल ज्ञात कर और c निकालने के लिए कह रहा है, तो m की वैल्यू निकाल लेंगे तो c की वैल्यू निकल जाएगा, m का मान पुट कर देंगे समीकरण एक में, तो समीकरण एक मानना पड़ेगा ना कैसे। तो देखिए यहाँ पे ये जो बिंदु इस रेखा पे है, इसका मतलब क्या हुआ कि इस रेखा को ये बिंदु क्या कर रहा है, संतुष्ट कर रहा है। तो हम लिखेंगे क्या, इस बिंदु का नाम रख देते हैं P और इस बिंदु का नाम रख देते हैं Q। हम लिखेंगे क्या, हल लिखेंगे कि बिंदु, बिंदु P जो है हमारे पास है ना, P रेखा, बिंदु P क्या है, बिंदु P रेखा को संतुष्ट कर रहा है, संतुष्ट कर रहा है, इसलिए बिंदु P संतुष्ट कर रहा है। तो बिंदु P क्या है आपको पता है ना, बिंदु P हम यहाँ पे लिख देते हैं, क्या है हमारे पास, माइनस के एक कॉमा में दो दिया गया है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। जब संतुष्ट कर रहा है तो हम लिखेंगे क्या हल में कि y बराबर दे रखा है mx प्लस के c। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि ये हमारे पास x की वैल्यू, ये हमारे पास y की वैल्यू। तो y के जगह पे दो रखेंगे बराबर m के जगह पे माइनस एक रखेंगे, नहीं m के जगह पे कुछ है ही नहीं, m के जगह पे m, x के जगह पे माइनस एक रखेंगे, तो गुना में लिखेंगे, गुने में माइनस एक और प्लस के c रख देंगे। तब हमारे पास क्या हो जाएंगे, तब हमारे पास हो गया दो बराबर प्लस के c पहले लिख लेते हैं और m को माइनस एक में गुना करेंगे तो माइनस का m हो जाएगा। इसको मान लेंगे समीकरण एक, हमने मान लिया। अब हम क्या करेंगे, पहले तो इस रेखा का ढाल ज्ञात करना पड़ेगा। क्यों हम डायरेक्ट इस रेखा का क्यों नहीं ढाल निकाल सकते हैं? आपको अगर कोई पूछे कि डायरेक्ट हम इस रेखा का क्यों नहीं ढाल ज्ञात कर सकते हैं, नहीं ज्ञात कर सकते हैं क्योंकि किसी पे लागू ही नहीं हो रहा है। अगर इस रेखा का ढाल ज्ञात कर लेंगे ना तो इस रेखा का भी ढाल हम ज्ञात कर सकते हैं। तो इस रेखा का ढाल निकालने के लिए दो बिंदु है हमारे पास, एक ये क्यू बिंदु और एक हमारे पास पी बिंदु है, इसलिए ठीक है। तो हम लिखेंगे पी क्यू का ढाल यानी m बराबर, कैसे निकालेंगे मेरे भाई, निकालने का तरीका वही, सूत्र क्या होता है मेरे भाई सबको पता है, y to minus के वाई वन बटे में एक्स टू माइनस में एक्स वन। पुट करते हैं, ये हमारे पास एक्स वन, ये वाई वन लिख दो, ये एक्स वन ये वाई वन, ये हमारे पास क्या हो जाएगा एक्स टू और ये वाई टू, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम पुट कर देते हैं, लिखेंगे क्या वाई टू हमारे पास कितना है, वाई टू हमारे पास दो है, तो दो माइनस के वाई वन कितना है, तो वाई वन जीरो है, और बट्टे में x two minus x one, x two दे रखा है माइनस के एक और ये माइनस एक्स वन हमारे पास है जीरो, तो जीरो मतलब इसका आंसर आ गया दो बटा में माइनस एक, इसे हम कह सकते हैं माइनस दो, ठीक है। ये हमारे पास आ गया, दिख रहा है ना माइनस दो, तो ढाल हमारे पास आ गया माइनस के दो। तो ये तो आया इस रेखा का ढाल। अब इस रेखा का ढाल कैसे निकलेगा, तो वो रेखा उस रेखा पे क्या लंब है, है ना, तो हम लिखेंगे लंबवत ढाल बराबर लंब, लंबवत, है ना, लंब है, क्या लिख रहे हैं, लंबवत ढाल है ना, m बराबर क्या लिखेंगे, वही एक और बट्टे में माइनस के एक बट्टे में m लिख देते हैं, ठीक है, ये मैंने कर दिया। अब बराबर में इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा हमारे पास, माइनस एक और बट्टे में m की वैल्यू है माइनस के दो, माइनस माइनस कैंसिल तो हो गया एक बट्टा में दो, मतलब m का मान आ गया एक बट्टा में दो, ये हमारे पास m की वैल्यू आई आंसर। अब हम क्या करेंगे मेरे भाई, m की, m का जो मान है वो रख देंगे समीकरण एक में, हमारे पास c का मान निकल जाएगा। तो लिखेंगे m का मान समीकरण किस में रख दें, एक में रखने पर, रखने पर तो एक हमारे पास ये है दो, लिखेंगे दो बराबर में c और माइनस में m, m की वैल्यू क्या है एक बट्टा दो, तो हम लिखेंगे एक बट्टा में दो, हमने लिख दिया। अब यहाँ से सॉल्व करेंगे तो ये दो लिखेंगे, माइनस का है इधर आया तो प्लस का एक बट्टा में दो बराबर में c। अब इसको हम क्या करते हैं आगे सॉल्व कर लेते हैं इस साइड, ठीक है, या सी बराबर डायरेक्ट तराजू लौट दिए हैं, इसके नीचे एक छिपा दो एक का एलसीएम क्या होगा दो और बटा में ये हो जाएंगे चार और प्लस में ये हो जाएंगे एक, तो c का मान आ गया चार एक पाँच बटा में दो, ये सब आना चाहिए आपको, ये आंसर हो गया हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो आपने प्रश्न क्रमांक चौदह को सॉल्व कर लिया। अब हम क्या करेंगे, आ, अगला प्रश्न जो है ना वो देखेंगे, है ना। आइए अब हम क्या करते हैं, प्रश्न क्रमांक पंद्रह को जो है ना हम सॉल्व करते हैं। प्रश्न क्रमांक पंद्रह कहता है कि यदि P और Q क्रमशः मूल बिंदु से रेखाओं इतना और इतना पर लंब की लंबाइयां हो तो सिद्ध कीजिए कि P square plus four Q square बराबर के स्क्वायर होता है। आपको सिद्ध करके बताना है। तो सबसे पहली बात देखिए तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। कहता है कि मूल बिंदु, यहाँ मूल बिंदु कितने हैं, दो मूल बिंदु है, एक ही तो P और दूसरा Q है मूल बिंदु, और यहाँ पे दो रेखा का समीकरण है, एक तो ये है और एक ये है, और इन दोनों कंडीशन में कहता है कि लंब तो लंब की लंबाइयां ज्ञात करें। तो कैसे ज्ञात करेंगे, सबसे पहली बात है कि पहला मूल बिंदु P है तो इसके लिए पहला समीकरण ये होगा। मैं आपको बताता हूं, जैसे कि ये हमने रेखा का समीकरण खींचा, मान लो कि यहाँ पे हमने क्या किया, रेखा का ये समीकरण खींचा, ठीक है। कहता ना कि यदि P और Q क्रमशः मूल बिंदु से रेखा इतना इतना और इतना के लंब की लंबाइयां हैं तो सिद्ध कीजिए इतना। तो मैंने ये रेखा खींचा और इस रेखा पर क्या है, मूल बिंदु P से क्या है भाई, लंब डाला गया है। तो मान लो कि ये मूल बिंदु P ये है और इस मूल बिंदु से क्या डाला गया, लंब डाला गया है, ठीक है। तो इसी की लंबाइयां हमको ज्ञात करके बतानी है।
तो ये जो रेखा है, इस रेखा का नाम क्या हमारे पास लिख देते हैं, x cos theta है तो हम लिखेंगे x cos theta, और माइनस में y sin theta है तो हम लिखेंगे माइनस के y sin theta, हमने लिख दिया। और प्लस के के, के कॉस टू थीटा है ना, पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस के के कॉस है ना टू थीटा हो जाएगा, बराबर में बच जाएगा इधर जीरो। हमने ये कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब मूल बिंदु ये है हमारे पास, तो मूल बिंदु जनवे करते जीरो कॉमा जीरो होता है, ठीक है। तो भाई मूल बिंदु से इस रेखा की लंबाइयां हमको ज्ञात करनी है। तो लंबाई एक प्रकार का क्या होता है, दूरी होता है, डिस्टेंस होता है। तो हम ये फॉर्मूला लगाएंगे लंबाई ज्ञात करने के लिए, यानी दूरी ज्ञात करने के लिए। एक प्रकार का दूरी होता है, डिस्टेंस होता है, तो d बराबर ये फॉर्मूला हम यूज करेंगे। क्लियर। तो हम क्या करते हैं, आ, ये जो मूल बिंदु P और रेखा का हम क्या ज्ञात करते हैं, लंबाई ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे हल, हम लिख दिए हल। अब चलिए सॉल्व करते हैं। तो फॉर्मूला हमारे पास क्या है, फॉर्मूला हमारे पास ये है। अब यहाँ पे ध्यान रखना कि हमको P से लेकर के इस रेखा की दूरी ज्ञात करनी है, तो D के जगह पे क्या हो जाएगा, P हमारे पास आ जाएगा, क्योंकि उसकी दूरी ज्ञात करनी है, यानी लंबाई एक प्रकार का दूरी। तो D के जगह पे हम लिख देते हैं P, हमने रख, रखा यहाँ पे P, okay. अब देखिए x one plus b y one plus c बटे में root under a square plus b square, ये सब कहाँ से आएगा? तो मेरे भाई देख लो, ये हमारे पास a की वैल्यू है, ये b की वैल्यू और ये c की वैल्यू है, और ये हमारे पास क्या है, x1 है और ये y1 है। Clear, x1 y1 सब रख दिए। अब पुट करते, a का मान कितना है मेरे भाई, a का मान cos theta है, तो लिखेंगे cos theta और गुने में x1 का मान कितना है, x1 का मान जीरो, तो लिखते हैं जीरो, और प्लस में b का मान कितना है, माइनस वाई साइन थीटा है ना, y नहीं लेते हैं, ठीक है, तो माइनस के साइन थीटा ले लेंगे। तो आइए लिखते हैं माइनस के साइन थीटा और गुने में y1 कितना है, y1 zero, तो हम लिखेंगे जीरो, हमने लिख दिया। और प्लस के c, c की वैल्यू कितनी है, c की वैल्यू हमारे पास है माइनस के k cos two theta, ये पूरा लेंगे। एक्स वाई तो तुलना करेंगे तो वो तो हो ही जाए, जैसे कि आप ए एक्स प्लस के बी वाई और प्लस के सी पे, तो आप देखेंगे बराबर जीरो, ये द्विघात सॉरी ये दो चर वाले रैखिक समीकरण का व्यापक रूप हुआ। तो इसमें आप देखेंगे कि एक्स वाई है ही, तो एक्स के जगह पे ये एक्स ले लेगा, वाई के जगह पे ई ले लेगा, तो बचेगा कि ए और बी की, है ना, तो ए का मान ये, बी का मान ये, लेकिन सी में कोई एक्स वाई जेड ऐसा नहीं है, यानी पूरा का पूरा के वाला पूरा जो है ना ये सारा का सारा सी की वैल्यू हो जाएगी। तो सी का मान है माइनस में, तो हम लिख देते हैं माइनस का क्या लिखेंगे, माइनस के सी की वैल्यू के, है ना, हेलो हेलो, माइनस के के कॉस टू थीटा हमने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। ये हमारे पास आ गए। अब हम क्या करेंगे मेरे भाई, है ना, लगाते हैं यहाँ से बट्टा। चलो बट्टा लगा दिया हमने। अब यहाँ से क्या करेंगे, दिया गया है A square plus B square का रूट अंडर, कोई दिक्कत नहीं, ए हमारे पास कॉस थीटा, बी हमारे पास साइन थीटा कर देते हैं। ए स्क्वायर मतलब cos square theta, cos square theta और प्लस बी स्क्वायर, वो माइनस लेंगे, बी का होल स्क्वायर करेंगे तो प्लस का ही आएगा, है ना, तो प्लस की हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ज़्यादा लोचा नहीं। आप कहेंगे बी के जगह पे माइनस का साइन थीटा है ना, अरे माइनस का साइन थीटा का होल स्क्वायर करेंगे तो प्लस का ही साइन स्क्वायर थीटा ना आएगा, ठीक है, ये मैंने कर दिया। अब पी का मान क्या आ जाएगा हमारे पास, कॉस थीटा से जीरो में गुना के zero, minus sine theta zero में गुना के तो जीरो, इसका कहानी खत्म, माइनस के के कॉस टू थीटा आएगा, तो माइनस के के कॉस टू थीटा, इसको लिखने की जरूरत नहीं, का है कि cos square theta plus sine square theta एक होता है, और एक का वर्गमूल निकालेंगे तो नीचे क्या लिखेंगे, एक, एक नीचे लिखिए या ना लिखिए कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये हमारे पास हो जाएंगे। आ मापांक डालते चलो, ये मैंने डाल दिया, ये समीकरण एक हो गया, कोई दिक्कत नहीं, P का मान आ गया। उसी तरीके से अब हम Q का मान ज्ञात करेंगे, है ना। तो आइए इसको मिटाते हैं, ये मैंने मिटा दिया। अब Q का मान हम आपको बताते हैं। ए तेरी के, इधर आओ, जाओ नीचे भाग। अब Q का मान निकालना है, चलिए हम आपको समझा देते हैं। जैसे कि ये रेखा है और बिंदु P का हो गया, अब दूसरा बिंदु Q है, तो मान लो ये बिंदु Q है यहाँ पे, अब यहाँ पे लंब डाल दिया गया है, है ना। अब रेखा हमारे पास क्या है, x sec theta, अब प्लस में y cosec theta है, है ना, कॉसेक थीटा और प्लस का के पक्षांतर कर देंगे तो माइनस का के बराबर में जीरो, ये आ गया मूल बिंदु जीरो कॉमा जीरो। लो यहाँ से Q और इस रेखा की लंबाइयाँ ज्ञात करनी, एक प्रकार का दूरी, तो हम वही ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो चलो पुट कर देते हैं, यहाँ पे हम लिख देते हैं ये A का मान, ये B का मान, ये x1, ये y1, ठीक है, और ये हमारे पास C का मान। चलिए पुट करते हैं, लिखेंगे क्या, हेलो डी के जगह पे हम लिख देंगे अब Q, Q बराबर सॉल्व कर रहे हैं मेरे भाई, Q बराबर तो A, A का मान कितना है, A का मान है सेक थीटा, सेक थीटा अब गुने में y1 हमारे पास, एक्स वन, एक्स वन हमारे पास क्या है जीरो, और प्लस में b हमारे पास क्या है, बी हमारे पास है कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा और गुने में वाई वन क्या है, जीरो, और प्लस के सी हमारे पास कितना है, माइनस के के, माइनस का के डायरेक्ट डाल दो, ठीक है, मैंने डाल दिया। बटा में A square plus B square, तो ए हमारे पास क्या है, सेक थीटा, बी हमारे पास कॉसेक थीटा, मतलब सेक स्क्वायर थीटा आप प्लस में कॉसेक स्क्वायर थीटा का रूट अंडर, और मापांक डालते चलो, ये मैंने डाल दिया। अब क्यू बराबर क्या आएगा हमारे पास, देख लो, सेक ये सब जीरो हो जाएगा, जीरो से गुना के जीरो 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 हो जाएगा, माइनस का के बचेगा, तो माइनस के के मापांक और बटे में इसको तोड़ेंगे तो कैसे टूटेगा, है ना, टूटने वाला है क्या, देख लो। सेक स्क्वायर थीटा मतलब एक बट्टे में हम लिख सकते हैं ना भाई साइन स्क्वायर थीटा, और प्लस में कॉसेक स्क्वायर थीटा तो एक बट्टे में लिख सकते हैं ना कॉस स्क्वायर थीटा, ये मैंने लिख दिया। अब रूट है तो रूट डाल दो ना, तो आइए डाल देते हैं, सॉरी उल्टा हो गया, उल्टा हो गया, सेक थीटा है ना, सेक थीटा बटे कॉस थीटा होता है ना, तो कॉस स्क्वायर थीटा और साइन से कॉसेक थीटा वन बटे साइन थीटा होता है, तो ये साइन स्क्वायर थीटा, ये cosec square theta, cos square theta, ये आ गया। अब इसको हम इधर सॉल्व करेंगे, है ना, तो चलो सॉल्व करते हैं इस साइड। लो माइनस हाँ, क्यू बराबर, क्यू बराबर लिखेंगे क्या, माइनस का के मापांक और बटा में, है ना, बटा में हम क्या करेंगे मेरे भाई, तरीके, हाँ इन दोनों का एलसीएम ले, cos square theta into sine square theta LCM होगा, तो रूट है ना लगल, नहीं लगा है, रूट लगा दो, हाँ तो cos square theta into sine square theta सबको पता है कैसे लिया जाता है। जब लेंगे इस बटा के जोड़ घटाव सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा, यही ना होगा। अब रूट लगा दो, क्यू बराबर क्या निकल के आएंगे, माइनस के के मापांक और बटा में sine square theta plus cos का एक होगा और एक का वर्गमूल, देखो वर्गमूल है मतलब सब पे है, एक का वर्गमूल एक ही होता है, और नीचे cos square theta sine square theta है, स्क्वायर है, वर्गमूल हटेगा तो इसका स्क्वायर टूट जाएगा, तो ये हो जाएगा कॉस थीटा इंटू में साइन थीटा, ठीक है। रूट हट गया तो स्क्वायर खत्म, है ना, स्क्वायर से रूट हटा दिए ना। अब हम क्या करेंगे, गुना करेंगे, देखिए मेन बटा है और इस सब को क्या करेंगे, भा, बटा भाग भाग को गुना में ले जाएंगे तो ई वाला ऊपर आए एक नीचे, तो ऊपर जाएगा मतलब माइनस के से इस पूरे में गुना करना पड़ेगा, तो गुना कर देते हैं। क्यू बराबर हो जाएगा कि माइनस का के है ना into cos theta into sine theta, है ना, और बटा में वन है ना, ये वन है तो वन रह जाएगा, तो क्यू बराबर ये आ गया। अब ये जो आ गया ना, तो हम क्या करेंगे भाई, यहाँ से कुछ सूझता नहीं कि क्या करना है, तो दो बट्टा दो से हम इसमें गुना कर देंगे। क्या करेंगे, दो बट्टा दो से गुना कर देंगे। अरे सॉरी, इसमें क्या हुआ कि प्रॉब्लम हो गया था, इसमें लिखा गया था मेरा जो, इसको हम दोबारा सॉल्व कर रहे हैं, क्यों पहले सॉल्व कर दिए थे, सेव नहीं हुआ है क्योंकि मेरा सिस्टम ही बंद हो गया था, पूरा रिकॉर्डिंग खराब हो गया था, इस पेज का नहीं मिटाया था इसलिए रह गया था, समझ रहे हैं ना। तो हम क्या करने वाले हैं, दो बटा दो से गुना करने पर ज़्यादा मेहनत हो जाता है रिकॉर्डिंग में, ख़राब हुआ तो पूरा ख़राब हो जाता है। दो बटा दो से गुना करने पर, गुना करने पर, करने पर, राइट। तो किसमें गुना कर रहे हैं देख लो, ये इसमें गुना कर रहे हैं, ठीक है। तो लिखते हैं q बराबर माइनस के, है ना, q बराबर माइनस के cos theta into sine theta, और दो बट्टा दो से नीचे एक है, चलो दो बट्टा दो से गुना कर देते हैं, तो q बराबर कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा माइनस के, मापांक डाल दो, माइनस के के इंटू ये हो जाएगा, सही से लिख देते हैं इसको, क्या, two sine theta into cos theta, ऐसे लिख देते, क्या दिक्कत है, हमने लिख दिया मापांक, और नीचे हो जाएगा दो से एक में गुना करेंगे तो दो, ठीक है। अब देखो आर पर गुना कर लेते हैं, इसके नीचे एक छिपा रहता है, क्यू से दो में गुना करेंगे तो दो क्यू हो जाएगा, दो क्यू बराबर में ये आ जाएगा, देखो माइनस का के। अब देखिए भाई आपको पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए कि two sine theta cos theta क्या होता है, ये साइन टू थीटा होता है, साइन टू थीटा, ये फॉर्मूला है, two sine theta into cos theta का फॉर्मूला होता है साइन टू थीटा, और बटा में हम लगा देंगे क्या, दो, तो हम लगा देते बटा में दो मापांक, ठीक है, ये हमारे पास आ गया। अब हम क्या करते हैं, ये समीकरण दो है तो लिखते हैं समीकरण एक का होल स्क्वायर और प्लस में समीकरण दो का होल स्क्वायर कर देते हैं, समीकरण है ना, समीकरण दो का होल स्क्वायर, राइट। समीकरण एक हमारे पास क्या है, देखिए दायां दाएं तरफ बायां बाएं तरफ करना, लेकिन ध्यान रखना। तो समीकरण एक आप देख लो नीचे पीछे, स्क्वायर करने पर पीछे होगा एक तरीके। समीकरण एक ये हमारे पास है P बराबर, तो पहले P का स्क्वायर करो, दाहिना से दाहिना बायां से बायां, ठीक है। तो आप देखो लिख देते हैं क्या, P स्क्वायर और उसके बाद ये दो क्यू बचा इसका, तो दो क्यू का स्क्वायर, दो क्यू का स्क्वायर दो दूना चार, यानी प्लस के हो जाएगा फोर क्यू स्क्वायर, है ना। तो एक साइड का कर दिए, अब इस साइड का करते हैं, तो देखो अब बच गया माइनस के के कॉस टू थीटा, माइनस के के कॉस टू थीटा बचा, देखो माइनस के के कॉस टू थीटा यही ना बचा है। तो हम देखो हम क्या लिखेंगे, माइनस के का स्क्वायर प्लस के के स्क्वायर हो जाएगा, और कॉस टू थीटा मतलब कॉस स्क्वायर टू थीटा हो जाएगा, हमने कर दिया, ठीक है, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया। अब बच गया इसका, इसका स्क्वायर करेंगे। देखिए भाई आपको पता होगा कि यहाँ पे हमने क्या किया, दो से क्यू में गुना कर दिया, तो नीचे दो ना ना लिखना चाहिए, ये तो महापूर्वक वाला काम कर दिए थे ना, तो बटा क्या लगा दिया, हट ना रे, हट गया। चल भाई अब यहाँ पे देखो इसका माइनस के का स्क्वायर क्या हो जाएगा, जोड़ करके, ठीक है, माइनस के का स्क्वायर प्लस के के स्क्वायर होगा, ठीक है, और साइन टू थीटा है मतलब साइन स्क्वायर टू थीटा हो जाएगा, ये मैंने कर दिया। अब पी स्क्वायर प्लस के फोर क्यू स्क्वायर हो जाएगा बराबर में, इसमें कॉमन क्या हो जाएगा, के स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, के स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, तो के स्क्वायर अगर कॉमन हो जाएगा तो बचेगा क्या, कॉस स्क्वायर थीटा, है ना, आप प्लस में sine square theta. Two theta एक प्रकार का क्या है, थीटा के जगह पे ही है, समझ रहे हैं ना। तो कॉस का थीटा और प्लस में साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है सबको पता है, पी स्क्वायर प्लस में फोर क्यू स्क्वायर बराबर में के स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना, एक होता है, और एक से के स्क्वायर में गुना करेंगे तो क्या वही बात है, तो यही तो प्रूव करना था, तो प्रूव हमने कर दिया। देखो P square plus four Q square बराबर के स्क्वायर, है ना, तो सिद्ध हुआ, है ना। लो हमने सॉल्व कर दिया मेरे भाई। अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न जो है ना वो लेते हैं, ओके। आइए अब हम क्या करेंगे जानते हैं, प्रश्न क्रमांक 16 को सॉल्व करेंगे। प्रश्न क्रमांक 16 कहते हैं शीर्ष ए बी सी वाले त्रिभुज के शीर्ष ए से उसकी सम्मुख भुजा पर लंब डाला गया है, लंब की लंबाई तथा समीकरण ज्ञात कीजिए। ये तो बहुत हलवा क्वेश्चन है। सबसे पहले एक त्रिभुज बना लेते हैं। लो ये मैंने त्रिभुज बना लिया। अब क्या कहता है कि बिंदु ए, मान लो कि ये ए है, ये हमारे पास बी है और ये हमारे पास सी है। ए का मान दे रखा है दो कॉमा तीन, ठीक है।
बी का मान दिया गया है चार कॉमा माइनस एक, वो भी सही है, है ना। अब सी का मान दे रखा है एक कॉमा दो, ये भी सही, ये मैंने दे दिया। अब कहता है ए के ए से उसकी सम्मुख भुजा पर डाला गया लंब, ए से मतलब ए से सामने वाले सम्मुख भुजा यानी उसकी सामने वाली भुजा, तो ए से सामने वाली भुजा पर लंब डाला गया है। क्या डाला गया मेरे भाई? लंब डाला गया है, है ना। तो सम्मुख भुजा पर लंब डाला गया, तो इस लंब की लंबाई तथा समीकरण ज्ञात कीजिए। तो हम पहले समीकरण ज्ञात कर लेंगे, है ना, उसके बाद लंब की लंबाई ज्ञात करना पड़ेगा। तो समीकरण ज्ञात करने के लिए आपको ढाल पता होना चाहिए, तो वो ढाल निकालेंगे। ढाल निकल जाएगा बी से सी की दूरी निकालेंगे, मतलब बी और सी, बी सी का अगर ढाल निकल जाएगा तो आ ही जाएगा। कहने के बाद ढाल तो यही ऑप्शन है, बी से सी की निकालो, है ना। तो आइए बी सी का ढाल लिखते हैं। बी सी का ढाल यानी एम बराबर सूत्र होता है वाई टू माइनस के वाई वन बटे में एक्स टू माइनस में एक्स वन। तो मेरे भाई Y two minus Y one, ये एक्स वन वाई वन और ये एक्स टू वाई टू, यही ना हुआ। तो वाई टू माइनस के वाई वन है, वाई टू हमारे पास दो है और माइनस के वाई वन हमारे पास माइनस एक है, तो माइनस माइनस प्लस का एक, और बटे में एक्स टू माइनस के x one, x two, x two हमारे पास कितना है भाई, लिख दो देखो, एक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा हमारे पास एक्स टू और ये हो जाएगा वाई टू, ठीक है। वाई टू माइनस के वाई वन हम सही किए थे, ठीक है। अब x two minus x one, तो एक्स टू है मेरे पास एक और माइनस के एक्स वन हमारे पास है चार, हमने लिख दिया बराबर दो एक तीन और बटा में एक में से चार घटाएंगे तो माइनस के तीन आएगा, काटेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एक आएगा, वो भी माइनस का, ठीक है। तो ये हमारे पास माइनस का एक आ गया ढाल, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब ढाल एक आ गया तो अब क्या करेंगे, ढाल लेकर के और उसके बाद इन दोनों में से कोई एक बिंदु लेकर के, है ना, रेखा का समीकरण ज्ञात कर लेंगे। तो आइए रेखा का समीकरण ज्ञात करते हैं। रेखा का समीकरण, है ना, समीकरण। अब रेखा का समीकरण ज्ञात करने के लिए, अरे हाँ देखा जाएगा, सूत्र हमारे पास क्या होता है, y माइनस के वाई जीरो, है ना, और बराबर में m इंटू एक्स माइनस में एक्स जीरो। इसमें से कोई एक बिंदु उठा लो, b या c, कोई भी बिंदु उठा सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। चलो हम बिंदु b उठा लेते हैं यहाँ से, है ना। रेखा का समीकरण ज्ञात किए, ढाल है हमारे पास यानी m बराबर है, और बिंदु हम ले लेते हैं यहाँ पे क्या? चार कॉमा माइनस में एक, ये हो जाएगा एक्स जीरो, ये हो जाएगा वाई जीरो। चलो पुट कर भाई, y माइनस में वाई जीरो का मान कितना है, वाई जीरो का मान माइनस एक, माइनस माइनस प्लस का एक हो जाएगा, बराबर में m, m की वैल्यू कितनी है भाई, माइनस के एक इंटू एक्स का मान कितना है, एक्स का मान कुछ होना माइनस एक्स जीरो की वैल्यू क्या है, चार। चलो ठीक है, अच्छी बात है। Y प्लस के एक बराबर माइनस एक्स, एक्स में गुना के तो माइनस एक्स माइनस वन और ये माइनस प्लस के चार हो जाएंगे। खींच के ला इधर, y माइनस एक्स प्लस का एक्स हो जाएगा, है ना। तो हम करते हैं क्या, प्लस का एक्स बराबर में ये चार है तो चार प्लस का एक पक्षांतर करेंगे माइनस का एक, तो एक्स प्लस के वाई सही से लिख दिए हैं, बराबर में चार में से एक जगह तो तीन आएगा। ये हमारे पास क्या आएगा, समीकरण आ गया। तो रेखा का समीकरण एक्स प्लस वाई बराबर तीन आ गया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हमको क्या ज्ञात करना है, इसकी ये जो आप देख रहे हैं इसकी लंबाई ज्ञात करनी है। तो लंबाई एक प्रकार का क्या है, दूरी है, तो दूरी यानी दूरी का सूत्र लगा देंगे, है ना। तो आइए दूरी सूत्र लगा देते हैं। इसको हम क्या करते हैं, सबसे पहले कहीं पे इसका ठिकाना लगाते हैं यहाँ से, ठीक है, ठिकाना लगा दी इसका। अब हम क्या करते हैं, हमको तो निकालना है डी, चलो डी बराबर निकालते हैं। सूत्र क्या होता है, ए एक्स वन प्लस के बी वाई वन प्लस के सी बटे में क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर का रूट अंडर। इसी पे हम, क्योंकि ये लंब की लंबाई याद करने एक प्रकार का क्या है, दूरी है, तो ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे। ए का मान क्या है, तो ए का मान पता चलेगा यहाँ से, ये समीकरण आया ना, तो ये ए की वैल्यू, ये बी की वैल्यू, ये सी की वैल्यू है। लेकिन सी की वैल्यू डालना ना तो ये प्लस का तीन है ना, पक्षांतर के इधर आएगा माइनस का तीन होगा, इधर भेजे है ना इधर आएगा तब ना समीकरण बनेगा, ठीक है। तो सी के मान वहां पे हो जाएगा माइनस के तीन, समझ जाना। तो ए का मान क्या है, एक्स है, लेकिन एक्स में एक छिपा रहता है वो लेंगे, तो एक और गुने में एक्स वन। अब भाई ये हम निकाल रहे हैं ना, तो एक बिंदु तो कम से कम होना चाहिए ना, ये बिंदु होगा, कौन बिंदु, ये बिंदु होगा। इन दोनों का काम चल चुका है क्योंकि इसी की हमें लंबाई ज्ञात है, तो बिंदु ये है, तो इसमें हमारे पास ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ठीक है। तो ए, ए का मान एक गुने में एक्स वन का मान दो और प्लस में बी का मान यहाँ भी एक है और गुने में वाई वन का मान तीन है और प्लस में सी का मान क्या है, माइनस के तीन होगा, ठीक है, प्लस का है क्योंकि पक्षांतर है तो उधर माइनस का जाएगा, इसलिए सी की वैल्यू माइनस, तो माइनस का तीन ले लेते हैं, बटे में ए स्क्वायर प्लस के बी स्क्वायर। तो ए की वैल्यू कितनी है मेरे भाई, है ना, ए की वैल्यू हमारे पास देख सकते हैं, ए की वैल्यू हमारे पास एक, तो एक का स्क्वायर प्लस बी की वैल्यू एक, तो एक का स्क्वायर रूट अंडर बराबर में दो से एक में गुना करेंगे तो दो आ, प्लस है ना, देखो तीन से एक में गुना करेंगे तो तीन, पहले प्लस का तीन माइनस के तीन कर देते हैं, बटे में एक का स्क्वायर एक, मतलब ये दो रूट अंडर रहेगा। अब देखो तीन से तीन तो कैंसिल, काट दो इसको, कैंसिल तो बचा कितना, दो बटा में रूट अंडर दो। जब इसको सॉल्व करोगे तो रूट अंडर दो ऊपर भी नीचे भी रूट अंडर दो गुना कर दो, तो भाई दो रूट अंडर दो और नीचे कितना आएगा, रूट अंडर दो से रूट अंडर दो गुना करेंगे दो, दो से दो कैंसिल, तो आएगा ये रूट अंडर दो। ये हमारे पास आंसर आ गया, इसकी लंबाई ये और ये हमारे पास समीकरण। कोई दिक्कत नहीं ना, कोई हवट खुजली, ओके। तो ये हमारे पास आंसर आ गया। अब क्या करेंगे मेरे भाई, सोलह को हमने सॉल्व कर लिया, अब हम लेंगे सत्रहवां प्रश्न, है ना। आइए अब हम सॉल्व करते हैं प्रश्न क्रमांक सत्रह। तो प्रश्न क्रमांक सत्रह क्या कहता है कि यदि P मूल बिंदु से उस रेखा पर डाले गए लंब की लंबाई हो जिस पर अक्षों पर कटे अंतःखंड A और B हो, तो दिखाइए कि ये, मतलब ये हमें सिद्ध करके लाना है। बड़ा सिंपल है। सबसे पहले एक क्वाड्रेंट बनाते हैं, हमने ये क्वाड्रेंट बनाया। ये हमारे पास क्या है मेरे भाई, मूल बिंदु है। ये क्या है, मूल बिंदु है, मूल बिंदु जीरो कॉमा जीरो, ये मैंने कर दिया। आपको पता है ये एक्स अक्ष है और ये वाई अक्ष है। कहता क्या है, यदि P मूल बिंदु से उस रेखा पर डाले गए लंब, किस रेखा पे पता नहीं है तो हम एक रेखा खींच लेते हैं, ये मैंने रेखा खींच ली और इस रेखा पर मूल बिंदु से डाले गए लंब जिसका नाम है P, हम ना डाल दिए, तो P मूल बिंदु से रेखा पर डाले गए लंब की लंबाई हो जिस पर अक्षों पर कटे अंतःखंड A और B हो। तो अक्षों पर कटे अंतःखंड, जैसे कि यहाँ पे कटा और यहाँ पे कटा, यहाँ से यहाँ तक की दूरी A है मान लो, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी B है। तो इस बिंदु का निर्देशांक कितना होगा, इस बिंदु का निर्देशांक कितना, एक्स अक्ष पे है तो पहले x की वैल्यू ही लिखी जाएगी कहीं भी, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी a है तो वो हो जाएगा a कॉमा जीरो. वाई अक्ष पे क्या होगा, a की वैल्यू लिखी जाएगी तो यहाँ मतलब x की वैल्यू लिखी जाएगी कहीं भी, तो यहाँ पे y अक्ष पे x का मान तो है ही नहीं तो जीरो हो जाएगा, और y का मान क्या b है तो b, ठीक है, हमने लिख दिया। उसी तरीके से x अक्ष पे y के जगह पे जीरो है, क्यों, क्योंकि y का मान यहाँ पे है ही नहीं, इसलिए जीरो हमने लिख दिया। अब देखो मेरे भाई, तो कहता है अक्षों पर कटे अंतःखंड ए और बी हो तो दिखाइए कि ये, कोई दिक्कत नहीं, हम निकाल लेंगे ना। आइए तो भाई अंतःखंड रूप क्या होता है, सबसे पहली बात है अंतःखंड रूप वो होता है आ, अरे यार सॉरी, A बटा में x और प्लस में b बटा में y और बराबर में होता है एक। ये अंतःखंड रूप है। इसको थोड़ा सा और क्या करो, डेवलप करो। कैसे डेवलप करेंगे देखिए, ए बटा में x है ना, तो a बटा x को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम ऐसे, अरे ये मैंने अंतःखंड रूप जो है ना, ये मैंने उल्टा लिख दिया है, ये मैंने क्या किया, उल्टा लिख दिया है। X बटा में a और प्लस में y बटा में b बराबर एक होगा। इसको डेवलप करो, क्या करो कि अगर x गुने में एक बटा में a कर दे तो कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत, क्योंकि सबको गुना करेंगे तो वही होगा। अब प्लस में y बटा b को हम लिख दे कि अगर y गुने में एक बटा b तो कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत, प्लस का एक है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस एक बराबर में जीरो, इसको मान लेंगे समीकरण एक। ये समीकरण आ गया, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत। अब हम क्या करेंगे भाई, यहाँ कहता है रेखा पर डाले गए लंब की लंबाई हो, ये डाले गए लंब की क्या है, एक लंबाई है, लंबाई एक प्रकार की क्या है, दूरी है, तो लंबाई एक प्रकार की दूरी है तो हम क्या करेंगे भाई, वही d बराबर फॉर्मूला लगा देंगे। तो चलो हम d बराबर क्या लगा देते हैं, फॉर्मूला। D बराबर फॉर्मूला क्या होता है मेरे भाई, वो होता है ए एक्स वन प्लस के बी वाई वन और प्लस के सी और बटे में ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर का रूट अंडर। क्लियर, ये आ गया। अब डी के जगह पे हम क्या लिख देंगे मेरे भाई, वही पी, इसी की लंबाई ना ज्ञात कर रहे हैं तो इसलिए पी लिख देंगे। अब बराबर में, बराबर में हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे, तो आप देखिए गौर से, ये जो हम समीकरण निकाले ना, इसीलिए ए का मान है, ये बी का मान है, एक्स के जगह पे तो एक्स सही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, आगे पीछे कर सकते हैं, एक्स का मान उधरों लिख सकते हैं, है ना। तो ए का मान क्या है, एक बटा में ए है, है ना, है तो अच्छी बात है, लिख देंगे। और बिंदु हमारे पास ये दिया गया है, याद रखना ये बिंदु है, ठीक है, जीरो कॉमा जीरो, तो बिंदु भी हम लिख, ये समीकरण है और एक बिंदु हमारे पास क्या है, जीरो कॉमा जीरो है, इस बात को ध्यान रखना। और ये हमारे पास क्या है, एक्स वन है और ये हमारे पास वाई वन है, ठीक है। तो ए का मान है एक बटा ए, तो हम लिखेंगे क्या, एक बटा में ए और गुने में एक्स वन का मान क्या है, जीरो, तो हम लिखेंगे जीरो, और प्लस में बी का मान क्या है, बी का मान एक बटा बे बी और गुने में वाई वन का मान क्या है, जीरो, तो जीरो लिखेंगे, और प्लस में सी का मान कितना है मेरे भाई, सी का मान माइनस एक है, तो माइनस एक लिख दो डायरेक्ट, माइनस का एक हमने लिख दिया, राइट। और बटा में A square plus B square मतलब एक बटा में ए, एक बटा में ए का होल स्क्वायर और प्लस में बी स्क्वायर मतलब एक बटा में बी का होल स्क्वायर और रूट अंडर हमने डाल दिया। अब यहां से क्या करेंगे मेरे भाई, देखना पी बराबर लिखेंगे क्या, P बराबर क्या होगा मेरे भाई, ई जीरो से इसका कहानी खत्म, ई जीरो से सबको गुना करें कहानी खत्म, माइनस एक बचेगा ऊपर में, और बटा में क्या बचेगा, एक बटा ए स्क्वायर है, है ना। और फॉर्मूला मापांक भी होता है भाई, फॉर्मूला में मापांक लगा रहता है, मापांक लगा दो, ठीक है, मैंने लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, इसका है ना एक बटा ए है, कुछ मत करो आप, कुछ मत कीजिए। क्या कीजिएगा, पहले आप हो सके तो रूट को तोड़ेंगे, तोड़ दीजिए। अगर रूट हटेगा तो इस सब पर का स्क्वायर हट जाएगा, तो हम लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, एक बटा ए, है ना। आ, मन है तो स्क्वायर ना हटाने का तो वो नियम है, स्क्वायर ना हटाइए, न तो रहने दे क्या, है ना, रहने देते या फिर हटा ही देते हैं, नहीं ऐसे नहीं हटेगा, सब जब सॉल्व करेंगे तभी ये हटेगा ये। तो ऐसा क्या करते हैं कि भाई मेरे ध्यान से देखना, क्या करते हैं ये देखो, P के देखो ये बराबर है तो आर पार तक गुना होते एक बार दूर लिखिए देते हैं, बराबर माइनस एक मापांक और बटे में क्या हो जाएगा, एक बटा में ए, है ना, एक बटा में ए और एक का स्क्वायर तो एक होबे करता है, ये हो जाएगा ए स्क्वायर, और प्लस में ये एक बटा में हो जाएगा बी स्क्वायर, लो तोड़ दिए, रूट है तो रूट हमने लगा दिया, है ना, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हम क्या करेंगे, ई वाला पार्ट पी के जगह पे इसको इसको उस पे कर देंगे, मतलब पी के जगह पे रख दो इसको और इसके जगह पे रख दो पी को, बदलेन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देते एक बटा में ए स्क्वायर, ठीक है, अब प्लस में एक बटा में बी स्क्वायर हमने कर दिया, और रूट है तो रूट डाल दिया, अब बराबर में माइनस एक का मापांक है, मापांक पॉजिटिव कर देता है, है ना, तो प्लस का एक हो जाएगा, पी हो जाएगा यहाँ पे, मतलब जगह चेंज कर दिया, इसको वहां रख दिया, इसको यहाँ रख दिया, बात तो वही है। अब ये हमारे पास आ गए मेरे भाई, अब क्या कर देंगे, दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं, लिखेंगे क्या, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, करने पर। अब याद रखना जब दोनों तरफ वर्ग करेंगे मतलब क्या है, स्क्वायर कर देंगे, इस पर भी स्क्वायर करेंगे और इस पर भी स्क्वायर करेंगे। तो आइए इधर हम कर देते हैं इस साइड, इस पर स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से रूट हट जाएगा, तो बचेगा क्या, एक बटा में ए स्क्वायर, अब प्लस में एक बटा में बी स्क्वायर बचेगा, अब बराबर में इधर बच जाएगा एक बटा पी, एक बटा पी का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, एक का स्क्वायर तो एक होता है, अब पी का स्क्वायर तो पी स्क्वायर, है ना, यही प्रूव हो गया, यही ना लाना था, एक बटा पी स्क्वायर तो एक बटा पी स्क्वायर और बराबर में एक बटा ए स्क्वायर और प्लस में एक बटा बी स्क्वायर आ गया, ठीक है। I hope कि ये सातों के सातों प्रश्न समझ गए होंगे। इसी के साथ ये अध्याय समाप्त होता है। अब दस दशमलव एक में चलेंगे, है ना, तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।